हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक टू अप्लिफार कनेक्शन तो जैसे कि मैंने कल इस बॉर्ड को पोस्ट किया था क्यमिनूटी में तो आज इस बॉर्ड के मैं कनेक्शन करके दिखाऊंगा आपको यह बेस्टेबल का बॉर्ड जिसके अंदर टोन लगे हुए हैं पहले से ही इन 25 का इंपलिफ़र बॉर्ड तो सबसे पहले इसके अंदर देखना हमें यह है कि जो इसकी सप्लाई के पलेश और मैनस और ग्राउंड काहाँ पर हम इस बॉर्ड को अटेज करेंगे उसी से इसके अंदर शपलाई देंगे ठीक है और कोई भी बॉर्ड है हमारा जैसे 0-12 से लेके 12-0-12 या 24-0-24 तक कोई भी बॉर्ड है तो उसके अंदर इसको हम अटेज कर सकते हैं और कैसे करना वो मैं आपको बताता हूं तो सबसे पहले हमें अपने डायोड़ देखने है ठीक है, क्योंकि हमारा जो 35 होता इसके ओपर पलस माइनस लिख खा नहीं होता तो हमें ही देखना होता है कि कहा है तो देखते हैं डायोड़ तो जहाँ पे हमारे देखो ये वाइट कलर का जो निशाilsन है अगर यह दोनों मिले हैं आपस में तो यह हमारा पलस निकल गयाएगा यहाँ और जहां से black black मिले हैं वो हमारा माइनस निकल गयाएगा ठीक है तो इसको ऐसे ओलिटा करते हैं हम या फिर आप अपने जो यह टेपेस्टर हैं तो इन से भी पता लगा सकते हैं जिस साइड बे यह प्रिंट होगा वो है हमारा माइनस ठीक है और जहां पे निसान नहीं होगा वो है हमारा पलस ठीक है तो चलिए इदर इसको पलेट लेते हैं तो जैसे कि मैंने बता था तो यह जो यह वाला प्रिंट है देख सकते हैं ये वाला प्रिंट तो ये है हमारा पलस ठीक है और जो ये वाला है ये हमारा माइनस और ये रहेगा हमारा पूरा ग्राउंड ठीक है तो जो इस बोड की हमें माइनस देनी है वो देनी है इसके ग्राउंड में ठीक है और जो पलस होगी वो होगी इसके पलस में तो चलिए इसके connection कर लेते हैं पहले तो friends यह है हमारी wire जिनके अंदर हमें volt input देनी है ठीक है तो यहाँ पे connection करेंगे plus वाले तार के और यहाँ पे करेंगे minus वाले के यानि कि इस board का जो ground है वो हमें इस board के minus में देना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर इसके connection कर दिये हैं यह minus और यह plus ठीक है तो अभी बात करते हैं इसकी input की और output की तो जो यह दो हमारे wire हैं एक यह और एक यह print देख सकते हैं आप इन print पे हमें input देनी है और यह फिर हमारा output कर रह गया तो जैसे input left और right के लिए तो यह हो गया लेकिन जो हमें ground देना है इनपूट के लिए वो जो इसका minus है उसी पे हमें ground देना है यानि कि मेरे पास जैसे aux है जैसे मेरे पास aux lead है मैंने इसको cut रखा आगे से तो या फिर हमारी bluetooth है या aux है कोई भी उसके अंदर तीन तार होती है left और एक ground होती है ठीक है तो आप देख सकते हैं जैसे कि यह minus का था इसका तो इसको इसके अंदर ही मैंने इसको ground में लगाया है ठीक है तो यह हो गए हमारे aux के connection तो अभी जो input का बच गया वो आपको पता ही है कि जो हमारा 35 का input कहां देना होता है हमें यानि के यह हमारा left और यह right और जो बीच में रहेगा वो रहेगा ground यानि के यह हमारा हो गया right और यह हो गया हमारा left तो इसके अंदर अब हमें जो output इस board की जो output है उसके ground देने की जरूरत नहीं है इसके अंदर क्योंकि हमने ground इससे पहले ले लिया है जो कि हमें इसके minus के अंदर लगा दिया इसका minus और ground हमारा a की है तो इसके अंदर ground देने की जरूरत नहीं है अब इस तरह अगर आप use करते हैं यह आप input देते हैं इसकी तो आपका जो यह base table का section पूरा यह भी काम करेगा और इसका base table भी काम करेगा यह नहीं कि इसके अंदर double base table हो गया यह भी और यह भी जैसे का आप इसको use नहीं करना चाहते तो आपको इसको यहां से काट सकते हैं और जो फिर इसकी उपर वाले section की जो output होती है जांपे input देनी होती है मैं उसके अंदर इनके connection कर सकते हैं वो मैं कभी अगली वीडियो मे बता दूँगा आपको ठीक है फिलाल के लिए इतना ही और जैसे 44-44 और STK 41-44 पे भी बोर्ड रहे थे तो उसकी अलग से एक वीडियो बनाऊंगा मैं ठीक हो भी जल्दी ही आएगी तो यह थे कुछ connection इस best table board के उमीदे वीडियो आपको समझ में आईए अगर नहीं समझ मे यह तो comment कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई